वीवर्स वेलकम बाक टू रोयल केफे वन्स अगेन और इस ब्रेक के दुरान हमें एक बहुत ही और प्यारी और रिस्पिक्टेबल गेस्ट जो है उन्होंने जुआइन किया है उनका नाम बताने से पहले थोड़ा सापको बताती चलूँ कि अच्छी आफर पाकिस्तान वार्य प्रिंस लांच आट एक्सफोर्ड यूनियन इन 2014 उसके लावद चेर परसन है लिबरल यूथ पाकिस्तान की यूथ अंबसेडर पाकिस्तान इंस्टिटूट फॉर इवल्लपमेंट मिनॉरिटीज को लेके विमन इंपार्मेंट को लेके ब मैंपार्मेंट के लिए गिए मिनॉरिटीज के लिए छृष जिल्डर के'S लिए यूथ यूथ विम्पार्मेंट के लिए इन पाक्त यूध इंपसर जीर्व ये सोच कैसे आई मानא में मैं समझती हू कि पाकिस्तान के सबसे बड़ा Cup मारी यूथ है जो हमारी मेजॉरिट मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा असेट हमारी यूथ है जो हमारी majority of the population हमारी यूथ को comprise कहता है और हमारे women को और मैं समझती हूँ कि सबसे ज़्यादा हमें focus इनी दो areas में करने की जरुएत है Secondly, minorities पे काम करना इसलिए important है इस वक पाकिस्तान में क्योंकि पहले तो मैं समझती हूँ minorities का word होना ही नहीं चाहिए क्योंकि वो हमारे मुल्क के citizens है और उनके patriotism पर हमें कोई doubt नहीं होना चाहिए बलकुर चाहिए और जो incidents पिछले कुछ सालों से पाकिस्तान में हो जा रहे है मैं समझती हूँ पाकिस्तान की सब लोगों को मिलकर minorities के साथ कड़े होना चाहिए उनको ऐसारी feel होना चाहिए कि वो किसी और मुल्क में है उनको हमने उनके proper rights देने हैं और उनको protect करना है क्योंके किसी भी society का जो जर्फ होता है उसके बड़ाई उससे नहीं जाहिए होती कि वो अपने जो majority है उसको किस तरह treat कर रहे है बलके वहां के कब्जोर लोगों को किस तरह के से treat कर जा रहा है और जो हमारे मुलक में कब्जोर लोग है वो हमारे minorities है हमारी women है दो women empowerment पे बहुत ज्यादा काम हुआ है पाकिसान में पिछले कुछ सालों में we had the first female prime minister of the entire Muslim world not only of Pakistan हमारी पहली हातून speaker बनी foreign minister बनी तो I think बहुत कुछ हो रहा है हमारी fighter pilots women है और अभी बहुत अच्छी बात है कि हैबर-पक्तून High Assembly ने पहली deputy speaker हातून मुंतहित की और बलोचिस्तान Assembly ने फिर्स्ट female speaker को elect किया तो बहुत कुछ हो रहा है अच्छा है पाकिस्तान के लिए और हमें इसी चीज़ को follow-up करने की जरुराइथ है सारे जिस्टों से भी आपने कहा के पाकिस्तान में women empowerment के हवाले से बहुत ज्यादा काम हो रहा है but don't you think that discrimination is still there? हम यह सैलोगें तो जरूर रेस करते हैं कि हम women भी उनको equal rights दे रहे हैं as per men but बहुत सी एफी अभी भी जगें हैं जहां पर जो एक conservative mind that is still there yes that's very much there क्योंकि opportunities हम एक तरफ कहते हैं कि हम हावातीन को equal rights दे रहे हैं लेकिन अभी two days ago Lahore में जो rape case हुआ उसके बाद जो वो victim थी उसने suicide इसले commit किया क्योंकि the way police were investigating it it was so derogatory और बहुत जाथा demeaning था तो मैं समझती हूँ कि हमारे मुलक में जो औरते हैं especially वो औरते जो किसी भी जाती का शिकार हो जाती हैं उनके लिए survive करना बहुत जादा मुश्किल हो जाता है हमारे laws बहुत है कि हम women को protect कर रहे हैं बगर laws का implementation जो है वो नहीं हो रहा या नजर नहीं आ रहा similarly जो हमारा पंजाब का एरिया है सद्वन पंजाब सें इन एरियास में जो लड़कियां होते हैं चूटी चूटी लड़कियों की वडेरा system पीरों वाला system उनकी बहुत बड़े मर्दों से शादी कर दिया जाता है सेल कर दिया जाता है उनको और बच्चों के हवाले से I told about children rights तो बहुत बड़ा दिलमा हमारे मुल्क में यह हो रहा है चाइड लेबर और एक slavery bonded labor जो जारी है कि चोटे-चोटे बच्चों को घरों में जो काम के लिए छोड़ दिया जाता है तो यह है कि पहले तो उनकी पहले वाली generation भी गुर्बत में बड़ी हुई उसकी वज़ा से उनको काम करना पड़ा उन बच्चों को education नहीं मिल रहा बड़े होकर उनका क्यों कोई future नहीं है और इसी तरह से उनको harassment वगरा face करनी होती है हवातीन के हवाले से अभी हमारी लिड़किया बाहर जा रही हैं सब कुछ कर रही हैं I really admire all the working women of Pakistan लेकिन जब वह बाहर जाती है तो workplace harassment offices में होता है बलकुल चाहे वो घरों में काम कर रही हूं जिस तरीके से भी काम कर रही हूं तो that's very much there और वो हमारे laws के हवाले से ही नहीं change हो सकता लेकिन जो attitude है mind settle होगों का तो उसको change करने की बहुत ज़्यादा जरूरत है बलकुल सही सायरा जी जो कि एक welfare के हवाले से बात चल चुकी है और जुसरा से मैंने पहले भी विवर्स को बताया कि सिंगर होने के साथ सथ जहां पर भी जाती है हमेशा पाकिस्तान की ब बच्छों को आपने खराजे तैसीन पेश किया और यह मेरे खायर से बहुत बड़ा गिफ्ट था जो भी 14 दिसंबर को आपका यह जो सौंग था वो लॉड़ा लिखा भी आपने खुद किया मैं चाहूंगी कि तोड़ा बताएं कैसे माइन में ख्याल आया और किस तरह से य ही है और भी मतलब माशाला वर्कावट कर रही है क्योंकि मैं बेसिकली सिंगर हूँ तो सिंगर अपना एक जो टर्ब्यूट पेश करके उसी तरीके से अपना हिसा देज सकता है जब यह सालिहा हुआ तो मैं उस टाइम अमेरिका में थी आच्छा और मैंने तब से सोचा था कि मैं जरूर कुछ करूंगी जाहिरा मैं एक बेटी भी हूँ बेहन भी हूँ और एक और जो होती उसके साथ कितने रिलेशन्स होते हैं तो मैं चाहती थी कि उन माओं को कुछ एक सबर के जैसे दौा दौाईया कोई चीज़ करना चाह रही थी तो मैंने फिर माइंड में सो घार दमा जो है ब्रदाश्किया बिर पिरमी जिटे जिए जिन माऊों जिन क्वे हैं बिलकल जिसका जो दर्ड होता है वो सरफ वही जानीं हॉम बैठ बातं कर सकते हैं लेकिरह कप बाते कर सकता मिंकर सकते दुख को कम नहीं कर सकते बाहराल पिर वो मैंने साथ में टूर्स भी करती गई फिर मैंने माइन में था वो मैं लिखती लिखा भी मैंने कि प्यारी माओं के प्यारे बचों को है सनाम हश्र तक इन शहीदों का रहेगा उंचानाम फिर मैंने जब चाहा कि कुछ ऐसी चीज लिखूं जो कुरान से भी रिलेटिड हो जो हमारे नभी से भी रिलेटिड हो कि हमारे नभी का फर्मान है कि अगर मतलब इस दुनिया में आपने कुछ हिसा कोया है तो उसके सोगने हिसे आपके अगली दुनिया में आपके लिख लिखूं तो मैंने लिखा कि जिनके चिन जाएं बच्चे इस जहान में मिलेंगे जन्नत में लिखा कु रान में मैंने ही कह रही कह रहा है खुदा अल्लप के नभी का ये पेगाम है प्यारी माओं के प्यारे बच्चों को सलام है जबधे हैं तो फिर खेर वो मैंने उसको लिखा भी परवर्दिगार से दुआ की कि मुझे कुछ ऐसा अता करें कि मैं कुछ करना चाहती हूं फिर अल्ला ने हिम्मत दी होसला दिया कि मैंने जब उसको रिकॉर्ड किया तो आप यकीन करें के चार-पांच गहँटे हम लेटरली रोते रह जब मैं माइक पर खड़ी और मैंने ये रो के जाहर है कि मैंने को लिखा खुद कंपोज भी खुद किया तो मेरे से अब लीव करें के रिकॉर्ड नहीं हो रहा था खैर वो रिकॉर्ड किया फिर मेरी विश्च थी कि मैं उसकूल में ही इसको परफॉर्म करूं और ताके मै पूरी दुनिया में ये बताना चाहती हूं कि हम जो मुसल्मान है वो घबराने वाले नहीं है कल भी जिन्दा कौम थे आज भी जिन्दा और आने वाले नसलों तक भी जिन्दा रहे हैं इंशाला हमारे से जो बड़े लोग थे उन्होंने भी कुर्बानिया दी बिल्कुल तो अला पाक ने मुझे हिम्मत दी और मैंने किया फिर मैंने वहां विजट किया मैं हाई कमेशन के पास जो है आथारिटीज में वहां गई यह गाना जब मैंने रिकॉर्ड किया कि जी मैं इसका विडियो करना चाहती है और 16 दिसंबर को मैं हिसा डालना जाती हूं कि एक ब आदिल से करती हूं कि कुछ लोग होता है कि मर के जिन्दा हो जाते हैं बेश्चत आप यकीन करें कि जब से वो बचे गए हैं वो हर घर में हर रूमें जिन्दा हैं जब से यह सानिहा हुआ है हर जिसका कोई मतलब किसे का कुछ लेना देना भी नहीं तो वह भी उनके घरों में भी बिनकी महबत उनका प्यान का उनके दिलों में प्रहुं के लिए जगा है तो मैं दॉआ करते हूं के फिर से माओं के लिए कि परवर्दिगारों को हिम्मत होसला दें और फिर से मैं सलाम करती हैं माओं को जिन्हों ने इतना बड़ा सब्सक्राव पर बहुआ हैं तो फिर यह मैंने इसका विडियो किया वजीरस्तान में गही हमने क्योंकिया मैंने कई सब्सक्राइब चीजें निसा लेने थी पर मैंने विजट किया और फिर पिशावर में हम गए सारह पिशावर जहा हुआ वहां हम गए उस स्कूल में 7000 बच्चों के साथ वीडियो फिर मैंने बना लॉंच किया लॉंच किया और मुझे दुनिया भर की मां उसे कॉल ले आई हैं दुनिया भर की माँ जहां जाँ परफॉर्म करती हैं बताया है कि मैं तो मेरी मा भी है में अभी हुए मैं इस तकलीफ को अपने अंदर समझ रख के और जब हम इस वीडियो को कर रहे थे तो sari bč claim चैश्व रो रही थी के اللہ تعالی मुझे द्वाइं दे रहे थे कि हमें वोई चीजें याद आ रही है तो आपने जो फिर से एक रिकॉल करा दिया है सब को करवा दिया है तो मैं कहती हूं कि जो देखें जहां जहां जो कर सकता है वो जरूर करें ये नहीं कि मैं जो भी कोई आर्टिस्ट है वो भी करें कि वो बहुत बड़ा हाथसा था ना भूने वाला एक बहुत बड़ा सानिहा बहुत बड़ा दुख, बहुत बड़ी तकलीफ बहुत बड़ा जखं और जो वाकिए जर्ब लगी है दिलों पे मैं परवर्दियार से दौा करती हूँ उन माओं के दिलों को पूर करें मेरा मौला और उनको फिर से जिन्दगी में वो जिन्दगी नॉर्मल वाली बिल्कुती तो साहरा जी मैं अब दर्फास करूंगी कि यह जो आपका खराजे तहसीन है यह जो आपका ट्रिब्यूट है हम और हमारे विवर्ज हैं वो जरूर सुनना चाहेंगे मैं बिल्कुल सुनाँगे मैं चाहती हूँ साहरा कि आप वीडियो पूरा जरूर दिकाएं क्योंकि मैं नहीं मुझे अच्छा नहीं लग रहा बाद में उनका कफन बन गी बिल्कुल तो साहरा रशेदी का खराजे तैसी प्यारी माओं के प्यारे बच्चों को है सलाँ प्यारी माओं के प्यारे बच्चों को है सलाँ अशिर तक इन शहीदों का रहेगा उचाना प्यारी माओं तुम्हें है अमारा सलाँ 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 प्यारी माओं के प्यारे बच्चों को है सलाँ जिनके हों होसले इस तरह पहाड के वो डरते नहीं दुश्मन की धाड से जो ना आज खौफ में जो ना कल थे डरे उनका कितिना है उचा मकाम सलाँ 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 प्यारी माओं तुम्हें है अमारा सलाँ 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 जिनके छिन जाएं बच्चे इस जहान में मिलेंगे जन्नत में लिखा कुरान में मैं नहीं कह रहीं कह रहा है खुदा अल्ला के है नभी का पेगां सलाँ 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 जिनके सिमाओं को मेरा सलाँ मा सद कह जाएं बेटों की शान पे मा सद कह जाएं बेटों की शान पे पतन प्यारा है अपनी भी जान से कुरबान करते हैं अपने वो रात दिन एसे शेरों को मेरा सलाँ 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 प्यारी माओं के प्यारे बच्चों को है सलाँ एसी माओं को मेरा सलाँ एसे शेरों को मेरा सलाँ ऐसे शेरों को मेरा सन प्यारी माँ तुम्हे है अमारा सन